Hello everyone, welcome to Study IQ PCS. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें साइंस के अलग अलग टॉपिक्स को हम डिस्कस करते हैं। और आज है आपका ट्यूसडे और ट्यूसडे के दिन हम पढ़ते हैं बायोलॉजी। तो बायोलॉजी के अंदर एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हम कर रहे थे excretory system, उसी को आगे हम प्रोसीड करेंगे, जिसमें आज हम लोग excretory system, जो renal excretory system है, इससे रिलेटेड हार्मोन्स के बारे में भी स्टडी करेंगे और हार्मोन्स के साथ साथ इसके डिसऑर्डर्स को भी बहुत अच्छे से कवर करेंगे कि भाई कौन कौन से डिसऑर्डर्स होते हैं, कौन कौन से हार्मोन्स इससे रिलेटेड हैं, तो उसको शुरू करेंगे। गुड मॉर्निंग एवरीवन, जल्दी से कंफर्म कर देंगे कि सारी चीज़ें क्लियर है आप लोगों को, ऑडियो वीडियो सारी चीज़ें क्लियर हैं, जल्दी से बता दीजिए। ठीक है, तो आ, सारी चीज़ें आई थिंक क्लियर है, वॉइस भी क्लियर होगा, विजुअल्स भी क्लियर होंगे। तो शुरू करते हैं हमारा सेशन, जिसमें हम लोग जो है कुछ क्वेश्चंस हमने लास्ट सेशन में किए थे, पहले उसको कवर करेंगे। इसके बाद जो है आज जितने भी हार्मोन्स हैं उनको भी कवर कर लेंगे, कौन कौन सी डिजीजेस होती हैं उन पर भी बहुत अच्छे से बात कर लेंगे। तो शुरू करते हैं हमारा सेशन। तो इसके अलावा और कोई डाउट्स है तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे जुड़ सकते हैं। इस लेक्चर की पीडीएफ जो है डाउनलोड करनी है तो एम ट्वेंटी सेवन ये टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ से आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर लेंगे। देखते हैं क्वेश्चंस क्या थे। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो मैंने लास्ट सेशन में दिया था वो क्या था? The process by which blood is purified in human body. मानव शरीर में रक्त को शुद्ध करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? डायलिसिस कहलाती है, हीमोडायलिसिस कहलाती है, ऑस्मोसिस कहलाती है या पैरालिसिस कहलाती है। तो आप सिंपल सा प्रोसेस है, इसी को कहा जाता है डायलिसिस। तो वही जिस प्रोसेस से ब्लड को प्यूरिफाई किया जाता है, मतलब किडनी का काम जो है वो डायलिसिस करने का काम है। और जो लोग की किडनी खराब हो जाती है, जिनको रीनल आर्टरी फेलियर हो जाता है, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग डायलिसिस का प्रोसेस करवाते हैं और अपनी किडनी के अंदर से यूरिया को बाहर निकलवाते रहते हैं। तो इस तरीके का प्रोसेस चलता रहता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, the dialyser is used for the work of. अब डायलाइजर जो है अपोहक का प्रयोग किसके कार्य के लिए किया जाता है? अब भाई डायलिसिस होता जो है वो प्यूरिफिकेशन ऑफ ब्लड के लिए होता है, लेकिन प्यूरिफिकेशन ऑफ ब्लड या फिल्ट्रेशन कहाँ होता है? तो बेसिकली वो होता है किडनी में।
गुर्दे भी जिसको कहा जाता है। इसके बाद क्वेश्चन था where is urea separated from the blood, urea को रक्त से कहाँ अलग किया जाता है। देखो यूरिया जो है प्रोड्यूस कौन कर रहा है, तो वो यकृत कर रहा है। मतलब अमोनिया को यूरिया में कौन बदलता है, तो वो आपका लिवर करता है। और इसके बाद वो यूरिया कहाँ चला जाता है, वो यूरिया पहुंचता है किडनी के पास। और किडनी का काम क्या है, तो किडनी का काम है कि वहां से उसको बेसिकली बाहर निकाल देना in the form of urine. तो आपके यूरिन में जो है 95 से 96% वाटर है, तो 2% यूरिया भी है, तो ये जो है सेपरेट हो जाता है। तो देखिए अभी हमने जो क्वेश्चन देखा है कि भाई एक प्रोसेस है, अब ये जो प्रोसेस है जिसके थ्रू क्या निकल जाता है बॉडी से, यूरिया, और ऐसे नाइट्रोजनस वेस्ट जो होते हैं वो आपके सीक्रेट हो जाते हैं। तो वो क्या होता है, वो होता है डायलिसिस के प्रोसेस से। ये सेम क्वेश्चन फोर्टी फोर्थ बीपीपीएससी में पूछा हुआ था। गुड मॉर्निंग एवरीवन, ध्यान से देखते चलेंगे, समझते चलेंगे, बहुत सारी नई नई चीज़ें आज और भी पढ़ेंगे हम। तो यहाँ पे ये प्रोसेस है जिसमें प्यूरिफाई किया जा रहा है ब्लड को। दूसरा मैंने आपको बताया कि भाई ये जो है डायलाइजर जो है वो किसके लिए है, तो किडनी के लिए, ना हार्ट के लिए, ना लिवर के लिए, ना लंग्स के लिए। डायलाइजर का काम वही है कि डायलिसिस का कर, काम करना, मतलब आपका ब्लड का प्यूरिफिकेशन कर देना। अब देखिए ब्लड के प्यूरिफिकेशन से कई बार कंफ्यूजन होता है कि भाई ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता कहाँ है। तो प्यूरिफिकेशन या शुद्धिकरण की बात करें तो आपका जो इसके अंदर प्रोसेस है कुछ ऐसा देखते हैं। होता यह है कि आपकी बॉडी में हार्ट है, हार्ट के पास है लंग्स, फेफड़े हैं, यहां पे है किडनी। अब देखिए होता यह है कि हार्ट के पास किडनी से ब्लड जाता है हार्ट पर, हार्ट से जाता है लंग्स पर, लंग्स से वापस आता है हार्ट पर, और हार्ट से वापस चला जाता है, मतलब केवल किडनी पे नहीं और भी बहुत सारी चीज़ों पर ये पहुंच जाता है। तो ध्यान से देखते चलिए। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि बेसिकली जब किडनी से आपका रक्त निकला तो किडनी से निकलने के बाद क्या है, ये ऐसा है कि इसके अंदर बताया जाता है ये होता तो कैसा है, डीऑक्सीजनेटेड मतलब जब आपके गुर्दों से रक्त निकलता है तो वो आपका शुद्ध जल होता है, शुद्ध रक्त होता है या अशुद्ध रक्त होता है, तो वो शुद्ध अशुद्ध नहीं होता है, वो यूरि आपका उसमें से अगर हम बात करें, ध्यान से समझ लीजिए इस चीज़ को क्योंकि आगे आपको ये चीज़ समझनी है। हार्ट के पास जो भी आपका जाता है, देखिए किडनी से निकला और आपके हार्ट तक पहुंचा, तो ये जो ब्लड होता है इसको डीऑक्सीजनेटेड कहा जाता है। डीऑक्सीजनेटेड का मतलब कि उसमें ऑक्सीजन की कमी होती है। लेकिन आपने किडनी से जब रक्त निकाला तो उसमें यूरिया नहीं है। यूरिया क्या हो गया है? सेपरेट हो गया है। यूरिया तो सेपरेट हो चुका है। तो यहां पर निकलने के बाद ये यूरिया मुक्त होता है। तो किडनी जो है ब्लड को शुद्धिकरण करती है और ये हार्ट पर डीऑक्सीजनेटेड जाता है, मतलब इसमें ऑक्सीजन नहीं होता है, और हार्ट से जब ये लंग्स पे जाता है तो ये ऑक्सीजनेटेड हो जाता है, ऑक्सीकृत हो जाता है। तो ऑक्सीकृत जो है आपका रक्त को कौन करता है? तो ऑक्सीकरण जो करता है वो आपके फेफड़े करते हैं, लंग्स करते हैं, और लंग्स वापस हार्ट को भेजते हैं, हार्ट पंपिंग करता है और वापस जो है ब्लड पूरी बॉडी में भेज देता है। तो जब वो पूरी बॉडी में भेजता है तो उसके पास जो रक्त आता है उसमें बीच में से लिवर से भी मिल जाता है, यकृत से भी मिल जाता है। तो यहां से ऑक्सीकृत और अनऑक्सीकृत ये रक्त की बात होती है। तो किडनी से जब आपका, देखिए किडनी से जब रक्त निकलता है तो वो क्या होता है? अनऑक्सीकृत होता है। वो कैसा होता है? अनऑक्सीकृत होता है, लेकिन वो शुद्धिकरण हो चुका होता है। कई बार हमको यही लगता है कि भाई लंग्स पे जाकर शुद्धिकरण हो रहा है, तो शुद्धिकरण नहीं हो रहा है, वहां पे बस ऑक्सीकरण हो रहा है, वहां पे सिर्फ ऑक्सीजनेशन हो रहा है। तो ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था यहां से निकलने के बाद वो क्या हो गया? ऑक्सीजनेटेड हो गया है, ऑक्सीकृत हो गया है। और फिर हार्ट ने भेज दिया किडनी के पास, तो इसमें होता है यूरिया युक्त, लेकिन यूरिया वाला जो ब्लड है वो शुद्ध थोड़ी होगा। तो शुद्धिकरण कहाँ हो रहा है? अल्टीमेटली किडनी में हो रहा है। तो वो प्रोसेस जो हो रहा है उस प्रोसेस को क्या कहेंगे? उस प्रोसेस को ही कहेंगे आपका डायलिसिस। और जो प्रोसेस हो रही है वो किसके थ्रू हो रही है? डायलाइजर के थ्रू हो रही है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन जो पूछा गया था यही था कि यूरिया सेपरेटेड कैसे होता है ब्लड से, कहाँ सेपरेट होता है? तो भाई यूरिया सेपरेट होगा किडनी से, वहीं तो शुद्धिकरण हो रहा है, तो इसलिए हमने ये बात करी। इसके अलावा एक क्वेश्चन और भी था कि which of the following is not the normal function of human kidney, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है। मतलब इसके बहुत सारे कार्य हैं, तो अगर हमें कार्य पता होंगे तो हम इनमें से आंसर्स बता सकते हैं, तो हमें सारे काम इसके पता हो जाएंगे। बिल्कुल लंग्स में जाकर ऑक्सीजनेटेड होता है।
तो देखो यहाँ पे हमको इस क्वेश्चन से किडनी के वर्क भी पता चल जा रहे हैं कि हमने ओवरऑल अभी जो किडनी पढ़ी है उसके क्या वर्क हैं, किस तरीके से काम करता है। तो देखिए मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है। अब regulation of water level in the body, अब बेसिकली किडनी क्या करती है, किडनी देखा जाए तो यूरिया ही बॉडी से निकालती है। अब यूरिया निकालने के लिए क्या चाहिए, वाटर चाहिए। और मैं शुरू दिन से बता रहा हूं आपको कि भाई आपने जितना ज्यादा पानी पिया उतना आपका यूरिन फॉर्मेशन हुआ, और जितना आपका यूरिन फॉर्मेशन हुआ उतना ही आपका शुद्धिकरण हुआ। मैंने आपको बताया था फर्स्ट क्लास में भी कि आप जितना वाटर पीते हैं उतना आपकी स्किन पे ग्लो आता है, क्योंकि यूरिया बॉडी से कम होता रहता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्या पीना चाहिए, पानी पीना चाहिए। तो ये क्या पॉइंट सही हो जाता है कि regulation of water level in the body, रक्त में जल स्तर का विनियमन करना। तो भाई जल का ही तो ये पूरा का पूरा, क्योंकि हमने अमोनोटेलिक की भी बात करी थी जैसे मछलियों की, तो मछलियों में क्या होता है, मछलियों में बहुत ज़्यादा देखा जाता है कि अमोनिया रहता है, तो उनको बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है। हमने क्या किया, लिवर की हेल्प से उस अमोनिया को यूरिया में बदल दिया। तो यूरिया को कम जल चाहिए, लेकिन जल तो चाहिए ही, क्योंकि हमारा यूरिन जो है उसका पंचानवे परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट क्या कैरी करता है, वाटर कैरी करता है। तो कहीं ना कहीं रेगुलेशन तो करता ही होगा। अब दूसरा स्टेटमेंट देख रहे हैं तो regulation of sugar level in the blood. अब ये एक नई चीज आ गई कि रक्त में शर्करा के स्तर का विनियमन करना। तो क्या हम अगर ज्यादा यूरिन करते हैं, अगर किसी को यूरिनेशन ज्यादा होता है या किडनी से क्या उसका शुगर लेवल का रिलेशन है, किसी को अगर डायबिटीज है तो क्या उससे जुड़ा, मतलब जो शुगर लेवल वाली डायबिटीज है उसको बोलते हैं डायबिटीज मेलाइटस। तो क्या किसी को डायबिटीज मेलाइटस किडनी के कारण होती है? तो ऐसा देखने मिलता है कि हम लोग आगे चलकर पढ़ेंगे भी कि डायबिटीज का जो रीजन होता है, डायबिटीज देखो दो तरह की होती है, एक किडनी पर भी डिपेंड करती है लेकिन वो मेलाइटस नहीं होती। अभी थोड़ी देर में मैंने हार्मोन्स पढ़ाऊंगा तो वहां पे ये चीज हम बात करेंगे। तो देखिए समझिए इस बात को कि जो हमारी बॉडी में शुगर लेवल है, दो तरह की डायबिटीज होती है लोगों को, एक होती है टाइप वन डायबिटीज, एक होती है type two diabetes. Type one diabetes का अगर रीजन आपसे पूछा जाए तो टाइप वन डायबिटीज ये होता है कि हमारा जो पेनक्रिया होता है, अग्नाशय होता है, वो एक हार्मोन रिलीज करता है, एक हार्मोन का स्त्रावन करता है और वो क्या कहलाता है, इंसुलिन कहलाता है। तो अगर किसी बच्चे के अंदर बचपन से ही इंसुलिन नहीं बन रहा है, तो इंसुलिन जिनके अंदर नहीं बन रहा है उनको कौन सी बीमारी हो गई, उनको डायबिटीज मेलाइटस टाइप वन हो गया। टाइप वन का मतलब है कि उनको जो है बचपन से वो इंसुलिन नहीं बनता था। अब आप सोचेंगे सर इंसुलिन क्या करता है, तो पढ़ेंगे भी, लेकिन ध्यान से अभी समझ लीजिए कि क्वेश्चन में आया हुआ है। तो इंसुलिन का काम है कि भाई जो आपने खाना खाया था वो खाना पच गया था स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में, उसके बाद उसका स्वांगीकरण शुरू हुआ था। अब होता क्या है कि जब हमारे फूड से कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन सब चीज़ों का पाचन हो जाता है तो हमारे ब्लड में जो है ग्लूकोज आ जाता है। वो ग्लूकोज जो होता है वो हमारे ब्लड में घूमता रहता है। अब वो हमारे ब्रेन को भी चाहिए, हमारे हार्ट को भी चाहिए, हमारी किडनी को भी चाहिए, हमारे लिवर को भी चाहिए, क्योंकि सबको एनर्जी चाहिए। सभी तो काम कर रहे हैं बॉडी में। आपके हर एक बॉडी जो पुर्जा है वो काम तो कर रहा है दिन से रात तक, तो उसको क्या चाहिए? उसको एनर्जी चाहिए। अब आपने खाना तो खा लिया, आपकी बॉडी में भरपूर ग्लूकोज है, लेकिन वो ग्लूकोज आपके अंगों को तब मिलेगा जब इंसुलिन जो है आपका बॉडी में रिलीज होगा। तो इंसुलिन हार्मोन का यही काम है कि वो एक तरीके का बस का कंडक्टर है कि जिस जिसको जहां उतरना है, मतलब बस का कंडक्टर क्या करता है, बस में बैठे हुए लोगों को जगह जगह पर बताता जाता है कि आपका स्टॉप आ गया, आप उतर जाइए। तो वही काम का कौन करता है? इंसुलिन करता है ग्लूकोज के लिए, कि ग्लूकोज को बोलेगा कि भाई हर जगह पर जाओ और अपना काम करो, मतलब वो ब्लड के शुगर लेवल को मेंटेन करता है। शुगर लेवल मतलब वही ग्लूकोज लेवल हो गया। तो अगर जिनकी बॉडी में इंसुलिन नहीं बन रहा बचपन से, तो उनकी बॉडी में तो जो ग्लूकोज लेवल है वो हमेशा बढ़ा रहेगा, तो वो क्या लगाएंगे? इंसुलिन के इंजेक्शंस लगाएंगे। अब एक दूसरी होती है type two diabetes. Type two diabetes होती है कि आपने अभी जैसे आपका सभी बच्चे जो हैं यूथ एज में हैं, बहुत ही युवा अवस्था में आप लोग, तो अभी आपका जो टाइम है, आप लोग जितना ज़्यादा फिजिकल वर्क करते हैं, धीरे धीरे क्या होता है कि लोग फिजिकल वर्क कम कर देते हैं, मतलब उनका लाइफस्टाइल बहुत ही ज़्यादा कैसा हो जाता है कि बहुत आरामदायक जीवन होता है, आराम भी ना कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क नहीं होता है, मतलब कुछ जो है दिन दिन भर एक ही पोजीशन में निकल जा रहा है। जैसे ऑफिसेस में लोग काम कर रहे हैं तो बारह बारह घंटे एक ही चेयर पे बैठ के काम कर ले रहे हैं, उसके बाद घर जा रहे हैं, खाना खा रहे हैं, सो जा रहे हैं। तो इस तरह का जब लाइफस्टाइल होता है उसमें किसी भी तरह का फिजिकल वर्कआउट नहीं होता है, तो हमारे यूरिन, हमारे जो इंसुलिन है उसको आदत हो जाती है कि भाई क्या मतलब वो बहुत ज़्यादा ढीठ सा हो जाता है, तो वो कहीं पर भी आपकी बॉडी में धीरे धीरे डीएक्टिवेट हो जाता है। तो एक एज के बाद जो है बॉडी में इंसुलिन बनता है लेकिन इंसुलिन ढंग से काम नहीं करता, तो ऐसे लोगों को डायबिटीज़ हो जाती है। तो डायबिटीज़ का एक बहुत बड़ा जो रीज़न है वो लाइफस्टाइल है। अब जैसे जैसे लाइफस्टाइल हो रही है कि आज की डेट में फिजिकल वर्कआउट कम होता जा रहा है, तो लोगों को डायबिटीज़ अर्ली एज में हो रही है। तो आपको ये जो मैंने कहानी बताई, तो क्या इसमें कहीं किडनी का रोल दिख रहा है? तो नहीं दिख रहा है। तो बेसिकली ये वाला पॉइंट तो नहीं हो सकता है। इसके अलावा यूरिया को छानना ये तो काम है, और कई हार्मोन का स्राव करना ये भी है, क्योंकि आज की क्लास ही किसके बारे में है, बहुत सारे हार्मोन्स के बारे में। तो इसके अलावा फिल्टर आउट यूरिया भी करता है। तो यहाँ पूछा है कि कौन सा काम नहीं है, तो हमें यहाँ तीन काम तो पता चल गए कि भाई किडनी के काम अगर पूछ लिए जाएं तो किडनी का काम एक तो यूरिया निकालना, ये तो आप समझ ही रहे हैं शुरू क्लास से। इसके बाद क्या काम है, तो इसके बाद अगर हम बात करें तो एक काम ये है जो पहला वाला वाटर लेवल, जल स्तर को नियमन करना। इसके अलावा एक पॉइंट और मिल गया, हार्मोन्स को और कल मैंने आपको बताया था ऑस्मो रेगुलेशन करना। ऑस्मो रेगुलेशन मतलब परासरण नियमन करना, ये भी चीज उसी से जुड़ी हुई है। तो भाई किडनी का काम क्या नहीं है, तो किडनी का काम ये नहीं है कि भाई आपका ब्लड लेवल को, ब्लड के अंदर शुगर लेवल को मेंटेन करना। तो किसी को डायबिटीज हुई है तो उससे किडनी का कोई लेना देना नहीं है, किडनी कुछ नहीं करेगी। तो ये जो चीज़ है ये आपको समझ में आई, यहाँ तक क्लियर है ये चीज़ है? तो हम फिर आगे बात करेंगे नेक्स्ट। जल्दी से बताओ यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, चलो तो फिर आज की क्लास को प्रोसीड करते हैं और बहुत सारे नए नए कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे आज। कुछ हार्मोन्स के बारे में पढ़ेंगे, कुछ डिजीजेस के बारे में पढ़ेंगे और डायलिसिस, मिक्ट्यूरेशन, ये क्या क्या चीज़ें होती हैं इन पर बात करते हैं। डेफिनेशंस वगैरह हम पढ़ चुके थे। इसके अलावा हमारा जो ऑर्गन है जिस पर हमारी बात हो रही है वो ये है, जिसको गुर्दा कहा जाता है, जिसको वृक्क कहा जाता है, जिसको किडनी कहा जाता है। ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ चुके हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको और भी बहुत सारी चीज़ें बताई थी कि भाई ये क्या होता है, तो ये मेड्यूला होता है अंदर वाला भाग, ये कॉर्टेक्स होता है, और पूरा हमने प्रोसेस पढ़ा कि क्या होता है। तो सबसे पहले जो आपका रीनल कॉर्पसल्स होते हैं, जहाँ पे ग्लोमेरुलर और बोमेन कैप्सूल होते हैं, वहाँ होता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, वहाँ पे फिल्ट्रेशन का काम होता है, फिर अवशोषण का काम होता है, फिर सिक्रेशन का काम होता है। तो अब जो है कुछ कुछ चीज़ें तो आप लोग सीख चुके हैं कि भाई नेफ्रॉन के अंदर किस तरीके का काम होता है। अब इसी से जुड़े हुए कुछ चीज़ें हम हार्मोन्स की भी बात कर लेते हैं। अब देखिए क्या होता है हार्मोन में, बात जो करनी है हमको, सबसे पहला एक हार्मोन है जिसका नाम है एडीएच। देखिए आपको प्रोसेस तो पता चल चुका है कि भाई रक्त आएगा ग्लोमेरुलस में, ग्लोमेरुलस की जो एंट्री है वो एंट्री का बड़ा द्वार है और जो एग्जिट है वो छोटा द्वार है, मतलब छोटा एग्जिट है। तो ब्लड जो होता है यहाँ पर आता तो बहुत स्पीड में लेकिन जाता बहुत स्लो है, तो फिल्ट्रेशन को टाइम मिल जाता है। अब फिल्ट्रेशन जो है यहाँ पे होने लगता है तो उसको अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहा जाता है, क्योंकि यहाँ से प्लाज्मा वाला जितना पार्ट होता है वो किडनी में चला जाता है, जिसके अंदर शुगर भी चली जाती है, जिसके अंदर आपका मिनरल्स भी चले जाते हैं, सॉल्ट्स भी चले जाते हैं, यूरिया भी चला जाता है। फिर इसके बाद ये प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल जो होते हैं, यहाँ पर आपका एक कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है जिसको हमने बात करी थी, इसी को प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल कहा जाता है, पीसीटी। इसको हिंदी में समीपस्थ घुमावदार नलिका कहा जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से वो धीरे धीरे ये लूप ऑफ हेनले में जाता है, फिर इस तरीके से यहाँ पे पहुंच जाता है कलेक्टिंग डक्ट में। अब देखिए कलेक्टिंग डक्ट में होता क्या है अल्टीमेटली, अब ध्यान से समझेंगे इस चीज़ को क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज़ दो तीन हमने समझ ली तो हमें एग्जाम में मार्क्स बहुत अच्छे मिल जाएंगे। मतलब अगर आपको excretory system आ रहा है, excretory system में हम ये कॉन्सेप्ट लिख कर आएंगे, ये जो दो से तीन चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये एड ऑन ही आपको मार्क्स दिलवाएगी। और साथ साथ अगर प्रीलिम्स में ये क्वेश्चन आता है तो इसको टफ कैटेगरी का क्वेश्चन हम बोल सकते हैं कि ये चीज़ जो पूछी जा रही है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या होता है कि भाई ये कलेक्टिंग डक्ट जो होता है, जिसको आप संग्रह नालिका कहते हैं, तो जो संग्रह नालिका है यहाँ पर क्या हो रहा है, कलेक्टिंग डक्ट में यूरिया तो सेपरेट हो जा रहा है, और यूरिया के सेपरेट होने के साथ साथ जो हमारा यूरिन बन रहा है उसमें 95 से 96 परसेंट क्या है, वाटर है, ऐसा है। अब मान लिया जाए कि हम क्या है, हम एक ऐसे रीजन में हैं जो कि डेजर्ट रीजन है, मरुस्थल है, या हमारा गर्मी का बहुत ज़्यादा मौसम है, और हमें पता है, हमारी बॉडी को पता है कि हमें कई देर तक पानी नहीं मिलेगा, हमारी बॉडी में ऑलरेडी जो जल है वो कलेक्टिंग डक्ट में जा चुका है। तो क्या होता है, हमारे ब्रेन से एक सिग्नल निकलता है जब हमें पानी की कमी हो सकती है। अगर हमारे शरीर से पानी निकलता रहेगा तो हमें क्या हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, हमें जल की कमी हो जाएगी। तो होता क्या है, ब्रेन से, हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड से एक हार्मोन निकलता है, आपकी जो पीयूष ग्रंथि होती है वहां से एक हार्मोन निकलता है जिसका नाम होता है एडीएच। अब ये एडीएच का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म है एंटी डाययूरेटिक हार्मोन। ये जो एडीएच है इसका यही काम है कि ये आएगा, पीसीटी पर काम करना चालू करेगा, ये बोलेगा किडनी को कि भाई आपको जल बचाना है, क्योंकि अगर आपने जल नहीं बचाया तो डिहाइड्रेशन हो जाएगा। तो इसलिए जो जल कलेक्टिंग डक्ट तक पहुंचा रहे हो इसको अभी स्टोर करके रखो, क्योंकि ह्यूमन बॉडी के अंदर, मानव शरीर के अंदर जल का अगर अभाव हो गया तो आप, आप, आपको डिहाइड्रेशन हो जाएगा। तो आपकी बॉडी में जितने भी सॉल्ट्स वगैरह, आप कई बार जो है अनकॉन्शियस भी हो जाते हैं। तो डिहाइड्रेशन एक तरीके की बीमारी है। बिल्कुल बिल्कुल समझ रहे हैं उसको, ध्यान से सुनते चलो। हो क्या रहा है कि हम ऐसे क्षेत्र पे हैं, जैसे कि आपने देखा होगा जब आपको गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है तो आपके शरीर से पसीना भी बहुत निकलता है। इसके अलावा अगर जैसे आपकी बॉडी को पता होता है कि आपको पानी मिल रहा है या नहीं, या मान लिया जाए कि आप कहीं पर बहुत ज़्यादा वॉक कर रहे हैं, कोई गेम खेल रहे हैं, कोई कोई स्पोर्ट्स में आप इन्वॉल्व हैं, या कोई ऐसे रीजन में है कि शरीर को ये सिग्नल आने लगते हैं। देखो हमारे ब्रेन को पता चलता है ना, जब आप खाना खाने वाले होते हो या खाना खाने से पहले तो मुंह में सलाइवा आने लगता है, जो लार होती है वो आने लगती है, बॉडी में एसिड का फॉर्मेशन भी होने लगता है। एकदम से तो नहीं होता है, क्योंकि हमारे ब्रेन तक जो सिग्नल्स होते हैं वो बहुत काम करते हैं। तो हमारा जो ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा एक्टिवेट रहता है, तो ब्रेन को पता चल जाता है कि भाई इस व्यक्ति को अभी कुछ देर तक पानी नहीं मिलने वाला है, तो जो शरीर में पानी है अगर उसको भी लॉस कर दिया तो डिहाइड्रेशन हो जाएगा। तो उससे बचाने के लिए ब्रेन क्या करता है, ब्रेन में एक ग्रंथि है, एक ग्रंथि जो होती है मतलब ग्लैंड्स होती हैं, ग्लैंड्स भी दो तरह की होती हैं, एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड, एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड्स। अब ये दो ग्लैंड्स का काम क्या होता है, एक सुना था हमने एंजाइम रिलीज करती है और एक करती है हार्मोन। अब देखिए एंजाइम में हमने बात कर ली है, कई एंजाइम्स पढ़े थे कि भाई पेप्सिन एंजाइम है, ट्रिप्सिन एंजाइम है, आपका लाइपेज एंजाइम है, ऐसे कई एंजाइम थे। तो एंजाइम क्या होता है, एंजाइम जहां जरूरत है, जहां जरूरत है वहीं पर, वहीं आसपास से निकलता है और काम कर देता है। तो वो जो एंजाइम होता है वो किसी स्पेसिफिक जगह पे जाता है। मतलब मान लिया जाए कि आपको किसी बिल्डिंग में रूम नंबर दस में जाना है तो आप रूम नंबर दस में गए, लेकिन जो आपका हार्मोन होता है वो आपका हर जगह जाता है। हर जगह जाता है मतलब कि मान लिया जाए, जैसे मैं बोल रहा हूं एंजाइम का काम जो है, ध्यान से सुन लीजिए इस चीज को, एंजाइम जो होता है जहां जरूरत होती है वहां पर एक डक्ट होती है, एक नलिका होती है, उससे निकलता है और जहां जरूरत है वहीं पर स्पेसिफिक टारगेट करता है। मतलब जैसे कि हमने बात करी थी कि क्या निकल रहा था, जैसे पेनक्रियाज से हमको तीन हार्मोन मिले थे, एक था लाइपेज, एक था आपका एमाइलेज और एक था आपका ट्रिप्सिन। ये आपको याद होगा। तो ये लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन ये कहां पे पहुंचा था? ये पहुंचा था छोटी आंत पे। कोई पूछे कि ये लाइपेज, एमाइलेज को माउथ में पहुंचा देते, मुंह में पहुंचा देते, वहीं पे सारी चीजें हो जाती, तो ऐसा नहीं होता है। पेनक्रिया जहां है, अग्नाशय जहां है, वहीं पे इसको रिलीज करेगा, वहीं पे उसको पहुंचाएगा। Sir please explain the function of Bowman capsule. ठीक है, देखो बोमेन कैप्सूल क्या है, बोमेन कैप्सूल के अंदर ग्लोमेरुलस है, और बोमेन कैप्सूल क्या करता है, आपका ये वाला जो हिस्सा है ये अल्टीमेटली आपके पास जितना ब्लड आया, और ये ब्लड कैसा है, तो इसके अंदर यूरिया है, तो भाई इस ब्लड के अंदर यूरिया है, तो बोमेन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस ये दोनों मिलकर एक काम करते हैं जिसको कहा जाता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन।
ये अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का मतलब क्या होता है, तो मैंने आपको कल भी बताया था कि हमारे रक्त के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर दो तरह के कंटेंट होते हैं। एक कॉर्पसल्स होते हैं, कुछ कणिकाएं होती हैं और कुछ प्लाज्मा होता है। अब प्लाज्मा जो होता है वो थोड़ा सा लिक्विड पार्ट ज़्यादा होता है। तो हमारी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स को छोड़कर पूरा प्लाज्मा, जो प्लाज्मा है वो किसके पास आ जा रहा है, इसके पास आ जा रहा है, ग्लोमेरुलस और बोमेन कैप्सूल। और ये पहुंचा दे रहे हैं इन डक्ट में। ये डक्ट में जाने के बाद पूरा का पूरा क्या हो रहा है, ऑस्मोसिस का प्रोसेस भी हो रहा है, परासरण का भी प्रोसेस हो रहा है। तो अगर कोई सीधा पूछे कि बोमेन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस का क्या काम है, तो आप वहां बता देंगे कि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का काम है। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अब यहां पर हमारी जो एडीएच की बात हो रही है, तो ये दो मिनट का कॉन्सेप्ट है कि एंजाइम और हार्मोन में क्या अंतर होता है। तो अब देखिए ये एंजाइम था लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन, ये कहां से रिलीज हुआ था, तो ये रिलीज हुआ था आपका पेनक्रियास से। और पेनक्रियास से निकलने के बाद आप क्या कहां चल जा रहा है, स्मॉल इंटेस्टाइन में, छोटी आंत में पहुंच रहा है। कहां से पहुंच रहा है, तो आपका अग्नाशय से पहुंच रहा है। अब ये वैसा ही हो गया जैसा मैंने अभी एक एग्जाम्पल दिया था कि क्या है कि आपको किसी बिल्डिंग में जाना था, अब उस बिल्डिंग में आपको पहले ही बता दिया कि आपको रूम नंबर दस में जाना है। अब आप सीधे जाएंगे, रूम नंबर दस में पहुंच जाएंगे, जिससे भी मिलना होगा मिल लेंगे। लेकिन वहीं पर आपसे बोल दिया जाता है कि भाई फलाना व्यक्ति जो है इस बिल्डिंग में रहता है, आप उससे जाकर मिल लीजिए। तो आप क्या करते, आप हर रूम में पहुंचते, पता करते कि वो व्यक्ति है कि नहीं, तब पता चलता कि भाई दस नंबर रूम में है, तो हर जगह जाना पड़ता। तो ऐसे ही होता है आपका काम हार्मोन का। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं किसकी, हार्मोन की। देखिए दोनों ही चीजों में ऐसी बात होती है कि एंजाइम भी एक तरह का प्रोटीन होता है, हार्मोन भी एक तरह का प्रोटीन होता है। लेकिन हार्मोन कहाँ रिलीज होता है, हार्मोन का रिलीज होता है ब्लड में। हार्मोन हमेशा रिलीज कहाँ होगा, ब्लड में होगा। लेकिन जो एंजाइम होगा वो एंजाइम एक स्पेसिफिक साइट पर होगा, एक स्पेसिफिक जगह पे होगा, एक विशिष्ट स्थान पर होता है। जैसे मुंह के अंदर आपको, मैंने आपको बताया था कि भाई कार्बोहाइड्रेट का क्या होने लगता है, पाचन होना चालू हो जाता है। तो जो लार होती है वो आपके मुंह में ही आती है, लार आपके पेट में नहीं आती, लार आपके हाथ में नहीं आती है, लार आपके किसी किडनी में डेवलप नहीं होती, वो एक स्पेसिफिक जगह पे होती है, क्योंकि वहां पर होती है सेलाइवरी ग्लैंड्स। सेलाइवरी मतलब जो लार ग्रंथियां होती है। तो ग्रंथियां भी दो तरह की होती है, अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि। तो ऐसे ही आपके दो चीजें होती हैं यहाँ पे, एक एंजाइम रिलीज करती है, एक आपका हार्मोन रिलीज करती है। तो जो एंडोक्राइन सिस्टम होता है, एंडोक्राइन सिस्टम, उसमें रिलीज होता है हार्मोन। तो आपके ब्रेन को पता चल गया है कि इस व्यक्ति को पानी की कमी हो सकती है, तो ब्रेन सिग्नल निकाल देगा एडीएच, जिसको बोलेंगे anti diuretic hormone.
एंटी डायूरेटिक हार्मोन कहाँ पहुंचेगा? किडनी पे पहुंचेगा और किडनी को बोलेगा कि भाई जो आप ये कर रहे हो फिल्ट्रेशन का काम करके जो रीएब्जॉर्प्शन कर रहे हो और ये यूरिन जो बना रहे हो कलेक्टिंग डक्ट में पहुंचा रहे हो, अभी इस पानी को बचाओ नहीं तो इसको डिहाइड्रेशन हो सकता है। तो एडीएच रिलीज होकर आपके बॉडी में जो एक्सेस वाटर लॉस हो रहा है उसको कंट्रोल करने का काम करता है, इसलिए इसको बोलते हैं एंटी डायूरेटिक हार्मोन। जो निकला कहां से? ब्रेन से निकला और पहुंचा कहां तक? किडनी तक पहुंचा। तो ये जो है आपका हार्मोन जो है पूरे बॉडी में घूमता है, लेकिन ये जो है आपका स्पेसिफिक साइट पर जाता है, मतलब किसी एक विशिष्ट स्थान पर पहुंचाने तो एंजाइम रिलीज किए जाते हैं। और अगर आपका, हमारी बॉडी में बहुत सारी ग्रंथियां होती हैं और इन ग्रंथियों से हार्मोन निकलते हैं, आगे चलकर हमें एक चैप्टर पढ़ना है एंडोक्राइनोलॉजी, तो उसमें हम पढ़ेंगे बहुत सारे हमारी बॉडी में हार्मोन्स निकलते हैं। अभी लेकिन मैंने ऊपर ऊपर से समझाया कि भाई क्या हार्मोन होता है। तो हार्मोन यहाँ से एडीएच निकलेगा, किडनी तक पहुंचा देगा कि भाई आपका पानी बचाना है। अब ये अगर कोई की बॉडी में वाटर लॉस होता जा रहा है, एडीएच हार्मोन काम नहीं कर पा रहा है, तो उस व्यक्ति को एक तरह की डायबिटीज है। उस डायबिटीज को कहा जाता है डायबिटीज इंसिपिडियस। ये जो मैं डायबिटीज बता रहा हूं, ये डायबिटीज जो है एक अलग प्रकार की होती है और अभी जो एक क्वेश्चन में मैंने बताई थी उस चीज को कहा जाता है डायबिटीज मेलाइटस। ये डायबिटीज जो मेलाइटस है, ये आमतौर पर आपने सुना होगा कि लोगों को मना किया जाता है कि भाई कम मीठा खाओ नहीं तो डायबिटीज हो जाएगी। ये वाला जो है ये वो वाली डायबिटीज है, लेकिन ये डायबिटीज कौन सी है? डायबिटीज इंसिपिडियस, जिसकी बॉडी में हो गई तो उसके अंदर एडीएच जो है किडनी पर काम नहीं करेगा, तो बॉडी में जो है ब्लड का जो है एब्जॉर्प्शन नहीं, वो वाटर का एब्जॉर्प्शन नहीं होगा, तो उसको वाटर लॉस ज्यादा होगा, जल का नुकसान ज्यादा होगा। तो ये हार्मोन ने आकर किडनी पर काम किया और हमारे जल को बचा लिया। तो पहला आपको हार्मोन क्लियर हो गया होगा कि पहले हार्मोन में क्या काम होता है। यहां तक क्लियर हुई है कि नहीं चीजें, जल्दी से बताइए, तो फिर आगे दूसरी बात करते हैं। यहां तक बात क्लियर हुई या नहीं हुई? <clears throat> देखते चलिए। तो एक हार्मोन आपको समझ में आ गया है, ठीक है। अब दूसरा हार्मोन की तरफ बढ़ते हैं। अब दूसरा हार्मोन कौन सा है? पहला हार्मोन हो गया आपका एडीएच, अच्छे से समझ में आया हो तो अब दूसरे की तरफ बढ़ रहे हैं। चलिए, सभी की तरफ से यस है।
डायबिटीज इंसिपिडियस का मतलब है कि उस व्यक्ति के अंदर एडीएच ढंग से काम नहीं करेगा, मतलब किडनी को वो सिग्नल नहीं पहुंचा पाएगा कि हमारी बॉडी के अंदर वाटर रिटेंशन करना है। एडीएच ने देखो यहाँ काम क्या किया, एडीएच निकला ब्रेन से, पिट्यूटरी ग्लैंड से, पीयूष ग्रंथि से और पहुंच गया कहाँ पे, आपके किडनी तक। और किडनी के पीसीटी पर इसने बोल दिया कि भाई आपको जो ये कलेक्टिंग डक्ट में इतना वाटर आप लूज कर रहे हो, अभी बचा कर रखो, ये व्यक्ति डेजर्ट रीजन में है या ऐसी जगह पर है कि इसको पानी नहीं मिलने वाला है कुछ देर तक। हमें समझ नहीं आ जाता हमें पानी कितनी देर में मिलेगा। तो ऐसी अवस्था में ये एडीएच वहां पे काम करके बॉडी के पानी को बचा रहा है, लेकिन जिनके अंदर पानी बच ही नहीं रहा है, बार बार यूरिनेशन फील होता जा रहा है, वो व्यक्ति अपना बॉडी का वाटर लॉस करता जा रहा है, एडीएच उस पर काम ही नहीं कर पा रहा है, तो उस व्यक्ति को हो चुकी है डायबिटीज इंसिपीडियस। तो डायबिटीज इंसिपीडियस वाला व्यक्ति शुगर वाला पेशेंट नहीं है, वो उसको डायबिटीज है, लेकिन इंसिपीडियस डायबिटीज का मतलब कि उसके शरीर में पानी को रोकने के लिए जो हार्मोन काम करता है वो कर ही नहीं रहा है, तो उस व्यक्ति को ये बीमारी हो गई है जिसको डायबिटीज इंसिपीडियस कह देंगे हम। क्लियर? ठीक है। अब देखिए अब क्या होता है, दूसरा हार्मोन जो है इसको बोलते हैं एल्डोस्टेरॉन। क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं एल्डोस्टेरॉन हार्मोन। अब ये कहां से निकलता है? वो तो निकल गया कहां से, आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड से, हिंदी में इसी को कहा जाता है पीयूष ग्रंथि। अब ये जो दूसरा हार्मोन है जिसको एल्डोस्टेरॉन कहा जा रहा है, ये एल्डोस्टेरॉन निकलता है एड्रीनल ग्लैंड से। किडनी के पास ही एक ग्लैंड होती है जिसको बोला जाता है एड्रीनल ग्लैंड। ये एड्रीनल ग्लैंड किडनी को दे देती है क्या, एल्डोस्टेरॉन। और एल्डोस्टेरॉन क्या करता है, एल्डोस्टेरॉन हमारे शरीर में देखो क्या होता है, जैसे आप किसी व्यक्ति को कोई देखा होगा आपने, कोई चक्कर खा के गिर गया है, जिसको डायबिटीज इंसिपीडियस हो गई, अब जैसे कि किसी को डायबिटीज मेलाइटस हो गई है तो उसको क्या दवाइयां दी जाती हैं इंसुलिन की, भाई इंसुलिन बॉडी में बने और ग्लूकोज को डिवाइड करें। आप देखते होंगे कई लोग इंसुलिन के इंजेक्शंस लगाते हैं। अब किसी को इंसिपीडियस हो गया है तो उसको एडीएच की चीजें जो दी जाती हैं, एडीएच जो हार्मोन होता है उसके इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, उसकी मेडिसिन दी जाती है, वैसे काम करेगा। डायबिटीज इंसिपिडियस ज़्यादा खतरनाक है या अदर डायबिटीज? देखो बीमारी तो कोई भी खतरनाक ही होती है, लेकिन मेलाइटस ये है कि अगर आपको डायबिटीज़ हो गई, जैसे जिस लोगों को सुना होगा, उनको दूसरे रिस्क बढ़ जाते हैं, उनको हार्ट डिजीज़ हो सकती है, उनका किडनी फेलियर हो सकता है, उनको लिवर रिलेटेड डिजीज़ हो सकती है, क्योंकि बॉडी में बहुत ज़्यादा क्या होने लगा है, ग्लूकोज की मात्रा हमेशा बनी रहती है। इसलिए आपने देखा होगा कि जो डायबिटीज़ मेलाइटस के जो शिकार हो जाते हैं टाइप वन टाइप टू, उनके शरीर में वजन धीरे धीरे कम होने लगता है, या फिर उनका जो है ब्लड में तो बहुत भरपूर ग्लूकोज है, जब उनका ब्लड टेस्ट किया जाएगा तो शुगर इतनी हाई आएगी लेकिन किसी शरीर के अंग तक पहुंच ही नहीं पाएगी। तो डायबिटीज मेलाइटस जो है वो ज़्यादा डिजीजेस अट्रैक्ट करता है। इंसिपीडियस में बहुत ज़्यादा यूरिनेशन होता है, ब्लड लॉस होता है, तो डिहाइड्रेशन की समस्या इंसिपीडियस को है, वो जल रिलेटेड समस्या है जिसको सुधार लिया जा सकता है, लेकिन डायबिटीज मेलाइटस देखा जाए तो ज़्यादा खतरनाक डिजीज है। इसके अलावा इंडिया अगर हम बात करें, आपने अभी एक कमेटी का नाम सुना होगा ब्रिक्स नाम की, जिसमें ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका है। इनको बनाने का एक बहुत बड़ा रीज़न था, ये सारे देशों के साथ एक बहुत बड़ी समस्या थी कि ये सारे देशों के पास बहुत ज़्यादा जनसंख्या हुआ करती थी। वर्ल्ड की आधे से ज़्यादा जनसंख्या, 50% से ज़्यादा जनसंख्या इन्हीं देशों में रहती थी। और ये सारे देश के साथ एक समस्या और भी थी कि ये थे आपके डायबिटिक कैपिटल, यहाँ पर बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ बढ़ती जा रही है, तो इसके कारण जो है ये ऑल ओवर वर्ल्ड में रिस्क ज़्यादा था। तो आपका जो डायबिटीज़ मेलाइटस है उसको रिस्क फैक्टर में ज़्यादा बोला जाता है। ठीक है, तो आ जाइए एल्डोस्टेरॉन हार्मोन पे। एल्डोस्टेरॉन हार्मोन आपके किडनी के पास ही एक ग्रंथि है जिसको एड्रीनल ग्रंथि कहते हैं। ग्रंथि वाला जब चैप्टर पढ़ाऊंगा, ग्लैंड्स वाला पढ़ाऊंगा, तो सारे ग्लैंड्स कहाँ कहाँ होते हैं, क्या क्या काम करते हैं, फिर से बात करेंगे। अभी किडनी पढ़ रहे हैं इसलिए बस ये नाम याद रख लो, एल्डोस्टेरॉन। एल्डोस्टेरॉन का काम क्या है, तो मैं अभी थोड़ी देर पहले बता रहा था कि आपने देखा होगा कई लोगों को चक्कर आ जाते हैं, तो चक्कर आने के बाद उनको क्या करते हैं, उनको नमक शक्कर का पानी देखा होगा दिया जाता है। तो होता क्या है कि बॉडी के अंदर होता है सोडियम और क्लोराइड। नमक जो होता है, सोडियम की मेनली अगर हम बात करें तो आपके ब्रेन तक जो सिग्नल पहुंचता है वो सोडियम की हेल्प से पहुंचता है। तो अगर किसी बॉडी में सोडियम का जो सिग्नल है या सोडियम का लेवल कम हो जाता है तो ब्रेन तक सिग्नल पहुंचना बंद हो जाता है। अगर ब्रेन तक सिग्नल पहुंचना बंद हो गया तो वो अनकॉन्शियस हो जाएगा, वो बेहोश हो जाएगा। तो हमारी बॉडी में कई बार जो है यूरिन की के थ्रू सोडियम और क्लोरीन भी बॉडी से बाहर निकल जाता है। तो एल्डोस्टेरोन हार्मोन क्या करेगा, प्रिवेंट करेगा, रोकेगा किसको, सॉल्ट्स को, जिसमें आपका क्या होगा, सोडियम होगा, और साथ साथ क्या होगा, तो क्लोरीन भी होगा। जो आप नमक जो होता है ना, NaCl जिसको कहते हैं, इसको प्रिवेंट करता है बॉडी से कि बाहर ना निकले, और ये जब नहीं निकलता तो थोड़ा सा जल भी बच जाता है। मतलब मेनली ये किसका करेगा, तो सोडियम और क्लोराइड का प्रिवेंशन करेगा, सोडियम और क्लोरीन को शरीर से नहीं निकलने देगा। तो साथ साथ क्या होता है, जल भी अवशोषित कर लेता है ये। तो ये हार्मोन एल्डोस्टेरोन हार्मोन है जो इस चीज को प्रिवेंट करता है। यहां पे बात समझने आई होगी, यहां तक बात समझने आ गई। तो एक और तीसरा हार्मोन पढ़ लेते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहां तक बात आ रही होगी। एक एडीएच समझ लिया जिसने जल को रोकने की काम करी, एल्डोस्टेरोन ने क्या काम किया, तो एल्डोस्टेरोन ने किया आपका सोडियम का। अब देखिए तीसरा हार्मोन जो होता है, ये तीसरा हार्मोन क्या हुआ, मान लिया जाए कि हमारी बॉडी में लो ब्लड प्रेशर हो गया है, किसी को low blood pressure, BP low हो जाता है कई लोगों का। हमारा नॉर्मल जो बीपी होता है वो होता है 120 और 80। अब इससे कई लोगों को सुना होगा आपने कि हमारा बीपी लो हो गया। तो भाई बीपी लो हो गया, उसको दिक्कत तो है। बीपी लो होने के बाद दिक्कत क्या आ रही है? दिक्कत उसके शरीर में तो है, तो किडनी में क्या पड़ रहे हैं हम? ब्लड तो लेवल का काम नहीं है इसमें। इसका काम यह है कि भाई ये फिल्ट्रेशन करेगा। कहाँ पे इसको मिलेगा आपका एफेरेंट से, यहाँ से ब्लड आ रहा है और ब्लड यहाँ पे होने के बाद ये फिल्टर आउट कर रहा है। अब अगर आपकी बॉडी में लो ब्लड प्रेशर हो गया तो इससे दिक्कत ये होगी कि जो आपका ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट है ये भी तो स्लो हो जाएगा। अब आप बोलेंगे सर क्यों हो जाएगा? क्योंकि भाई इसको जो ब्लड आ रहा था, नॉर्मल ब्लड की जो स्पीड चल रही थी, तो ये तो आसानी से इस ब्लड को ले रहा था और फिर यहाँ से इस चीज को निकाल दे रहा था। तो अगर इसके पास धीरे धीरे ब्लड आएगा तो ये फिल्ट्रेशन भी कम करेगा, और फिल्ट्रेशन भी कम करेगा तो यूरिन भी कम फॉर्म होगा, बॉडी से यूरिया भी स्लो निकलेगा। तो किडनी का कहीं ना कहीं इफेक्ट हो गया। तो किडनी क्या होता है, किडनी के अंदर ही एक हार्मोन होता है जिसको कहा जाता है, ये रिलीज होने लगेगा जब किसी की बॉडी में क्या होगा, लो ब्लड प्रेशर की दिक्कत होगी। उसका जब रक्तचाप धीमा हो जाएगा तो किडनी उसको बढ़ाने के लिए रेनिन निकालेगी। अब देखिए, याद करिए जब मैंने स्टमक बताया था तो स्टमक में जब खाना आता है तो वहां पर जो मिलता है वो होता है रेनिन, जो कि क्या करता है, मिल्क प्रोटीन को जो है आपका जो मैं बताया था मिल्क जो केसीन जो होता है उसकी मदद करता है। कि बच्चों के अंदर भी देखा होगा कि बच्चे कभी वॉमिट कर देते हैं तो मिल्क को कर्ड टाइप सी चीज जो होती है उसमें बदल देता है। वो कौन सा एंजाइम होता है, वो रेनिन होता है। ये एक तरह का क्या है, एंजाइम है, ये एक एंजाइम है। और ये कहाँ होता है, आपके अमाशय में, स्टमक के अंदर होता है। लेकिन जो किडनी में होता है उसको कहा जाता है रेनिन। यहाँ पे एक सिंगल एन आएगा और यहाँ पर डबल एन आएगा। जब मैंने वहां भी पढ़ाया था तब याद करिए मैंने बोला था कि रेनिन फिर से आएगा। तो तीसरा हार्मोन हो गया आपका रेनिन। तो ये जो है यहाँ पर पे, पेप्सिन और रेनिन वो स्टमक वाले हो गए, और ये वाला जो है ये हार्मोन है। तो बात क्लियर रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। मिल्क प्रोटीन वाला है, बिल्कुल याद है आप लोगों को, बहुत अच्छी बात है, अच्छे से पढ़ते रहिए तो एग्जाम जरूर निकलेगा और एग्जाम निकालना ही है सबको। देखिए क्या मैं बोल रहा हूं, यहां पर रेनिन एक्टिवेट होगा। अब इस रेनिन का काम कब है, जब बॉडी में है लो ब्लड प्रेशर। तो रेनिन क्या करेगा, रेनिन एक दूसरी चीज को, मतलब रेनिन रिलीज होकर, केवल रेनिन रिलीज होकर आपके ब्लड के प्रेशर को बढ़ा देगा, ऐसा नहीं होगा। समझिए इस चीज को, इससे दो से तीन चीजें जुड़ी हुई हैं। सबसे पहले रेनिन की बात हुई है, रेनिन कहां से रिलीज हो रहा है, तो किडनी ही इसको रिलीज कर रही है, मतलब आपका गुर्दा, आपका जो वृक्क है, वहीं से ये चीज रिलीज हो रही है। हम्म।
तो देखिए क्या होगा, रेनिन जो है वो एक हार्मोन और रिलीज करवाएगा जिसको कहेंगे एंजियोटेंसिन। ये किडनी के पास से निकला रेनिन कि भाई इसके शरीर में रक्त जो लेवल है, रक्तचाप जो है वो कम हो चुका है, ब्लड प्रेशर लेवल लो हो चुका है। तो रेनिन रिलीज होते ही किस पर वर्क करेगा, एंजियोटेंसिन पे करेगा। और जो एंजियोटेंसिन है, ये एंजियोटेंसिन क्या करेगा कि जो रक्त के जो आपकी कैपिलरीज हैं, जो नलिका है, उनको थोड़ा सा सिकोड़ने लगेगा। मतलब जो आपके ब्लड वेसल्स हैं जहां से रक्त निकल रहा है तो उनको थोड़ा सा दबाने लगेगा। आपने देखा होगा कभी गार्डन में पानी दिया हो तो पाइप को जब आप दबाते हैं तो प्रेशर स्लो होता है या हाई होता है, मतलब पानी बहुत आगे तक तेजी से पहुंचने लगता है या स्लो स्लो आगे जाने लगता है। तो आपने देखा होगा जैसे ही हमने पाइप को दबाया तो जो है आपका पानी बहुत तेजी से आगे निकलने लगता है, मतलब आपने क्या बढ़ा दिया, उसका प्रेशर बढ़ा दिया। तो ये जो रेनिन है एंजियोटेंसिन को एक तरीके से वहां पर वर्क करने लगता है, जो ब्लड वेसल्स के अंदर जाके उसको कॉन्ट्रैक्ट करने लगते हैं, और कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद आपका जो ब्लड लो हुआ था उसको नॉर्मल कर देता है। वो कैसा हो गया, ब्लड लेवल नॉर्मल हो गया, और किडनी ने अपना काम जो है इस तरीके से किया कि ताकि आसानी से रक्त इसमें फ्लो होता रहे और हमारा काम हो जाए। बिल्कुल, तो इस तरीके से जो है आपको समझने आ गया होगा कि इसका एक काम क्या है, कंट्रोल दी ब्लड प्रेशर। तो ये ब्लड प्रेशर को बढ़ाता है लेकिन नॉर्मल करने के लिए बढ़ाता है। ऐसा नहीं होगा कि किडनी ने किडनी के कारण किसी को हाई ब्लड प्रेशर की दिक्कत हो गई, हाइपरटेंशन होने लगी। किडनी का सिर्फ काम है उसको बैलेंस कर देना, उसको नियमित कर देना, उसको मैनेज कर देना। तो ये तीन हार्मोन आप याद रखेंगे किडनी से। एक पढ़ लिया एडीएच, एंटी डायूरेटिक हार्मोन, शरीर में पानी को बचाएगा। दूसरा एल्डोस्टेरोन जो बॉडी में सोडियम को बचाएगा, और तीसरा जो है वो रेनिन जो एंजियोटेंसिन को जो है रेनिन रिलीज होकर एंजियोटेंसिन को एक्टिवेट करेगा और बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर को जो है मेंटेन करेगा। तो ये तीन हार्मोन आपके किडनी से बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, इनको याद रखेंगे। इसके अलावा वापस से ग्लैंड्स आएंगी तो हार्मोन्स पढ़ेंगे, लेकिन किडनी के अंदर स्पेसिफिक ये तीन आपने अगर हार्मोन लिखे तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, अच्छे मार्क्स मिलेंगे। यहां तक क्लियर हो गई होगी बात। इसके अलावा ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा ही चुका हूं कि भाई क्या होता है। तो ये जो है आपका ऑस्मोसिस के ही प्रोसेस होता है। यहां तक बात भी क्लियर हो गई होगी। यहां तक कोई दिक्कत है किसी को तो बताओ मुझे। तो देखिए हमने किडनी से रिलेटेड हार्मोन्स को देख लिया, कौन कौन से हार्मोन है। तो पहला एडीएच, दूसरा एल्डोस्टेरॉन और तीसरा रेनिन और एंजियोटेंसिन।
इसके अलावा किडनी से जुड़ा हुआ जो नेफ्रॉन था, जिसको वृक्काणु कहा जाता है, इसके अंदर कल जो प्रोसेस पढ़ा उसमें पहला था अल्ट्राफिल्ट्रेशन, दूसरा था रीएब्जॉर्प्शन और तीसरा था सीक्रेशन, श्रावण, पुनर्अवशोषण और ये तो फिल्ट्रेशन ही है। रेनिन तो बच्चों में होता है बेटा। रेनिन जो है वो मैंने आपको वही बताया कि ये रेनिन जो है ये स्टमक में निकलता है। ये R E double N I N वाली बात कर रहे हैं, इसको रेनिन कहेंगे और ये रेनिन है। तो अभी हम बात कर रहे हैं रेनिन की। जो रेनिन है वो छोटे बच्चों में नहीं, सब में निकलेगा। कब निकलेगा? जब आपका ब्लड का लेवल कम हो जाएगा। अब आपके बॉडी में ब्लड प्रेशर कम हो गया है तो आप कोई ऐसा थोड़ी सिस्टम लाते हो कि आपकी बॉडी में ब्लड प्रेशर बढ़ा दिया जाए। ये किडनी अपने लेवल पे ही काम कर लेती है। थोड़ा बहुत आपकी बॉडी में ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे होता रहता है, तो किडनी अपने काम को करने के लिए ये खुद से व्यवस्था कर लेती है। तो देखिए यहाँ तक ये बात आपको समझने आ गई कि भाई इस तरीके से होता है। अब देखिए एक जो मैंने आज क्लास में शुरू में ही बताया था, एक प्रोसेस होता है जिसको कहा जाता है डायलिसिस। अब ये डायलिसिस क्या होता है? तो डायलिसिस उन लोगों के लिए होता है, मतलब डायलिसिस हमारी बॉडी में कि जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट है उसको शरीर से बाहर निकालने का जो काम है वो डायलिसिस से होता है। अब कई लोगों की किडनी का क्या होती है, खराब हो जाती है। अब किडनी के अंदर बहुत सारे रोग होते हैं, तो एक होता है रीनल फेलियर जिसको वृक्क अश, अश्मरी कहा जाता है। ये नाम वृक्क अश्मरी। अब ये वृक्क अश्मरी क्या होता है? तो वृक्क अश्मरी का मतलब होता है किसी की बॉडी में हो गया है रीनल स्टोन, जैसे किडनी में स्टोन सुना होगा, पथरी हो जाती है, तो ये वृक्क अश्मरी कहलाता है। अब मान लिया जाए बहुत ज़्यादा स्टोन जमा होने लगा, जमा होते होते किडनी को ही खराब कर दिया। अब किडनी खराब हो गई, अब एक किडनी खराब हो चुकी है, दूसरी किडनी काम कर रही है, मतलब दो किडनी है तो एक व्यक्ति जो है दो, एक किडनी भी बची रहेगी तो भी जीवित रह सकता है, अपना काम कर सकता है। तो अगर ऐसा है तो किसी की मान लिया जाए कि दोनों ही किडनी खराब हो गई है, किडनी फेलियर ही हो गया है, तो उसको क्या किया जाता है, उस ऐसे लोगों को करवाना पड़ता है डायलिसिस, आर्टिफिशियल डायलिसिस कराना होता है। तो हॉस्पिटल्स में जाते हैं, बॉडी के अंदर से ब्लड के लिए एक वेसल होता है, एक पूरी मशीन होती है जिसमें रक्त निकलता है, और जो काम आपकी किडनी के अंदर ये होता है, ये वाला प्रोसेस, ये जो पूरा का पूरा प्रोसेस होता है जिसमें रीएब्जॉर्प्शन वगैरह होता है, वही सेम चीज़ मशीन के थ्रू होती है, तो उसको डायलिसिस कहा जाता है, डायलाइजर के थ्रू होता है। तो यहाँ पे जो है इसको भी देख लेते हैं, डायलिसिस क्या होता है। तो इसमें क्या होता है, ब्लड को फिल्टर किया जाता है। जिसकी बॉडी में किडनी खराब हो गई है तो किडनी खराब होने के बाद वो क्या करेंगे, वो अलग से जो है डायलिसिस करवाते रहेंगे। तो हॉस्पिटल में उनको जाना होता है और डायलिसिस बार बार करवाना पड़ता है। तो इसमें जो है आपका ब्लड इससे भेजे जाता है, ये पूरा का पूरा सिस्टम आपके <clears throat> पेशेंट की ब्लड से जितना भी यूरेटिक मटेरियल होता है, जितना भी नाइट्रोजनस पदार्थ होता है, उसको अलग कर देता है। प्रोसेस होता है डायलिसिस का। ये चीज़ जो है ध्यान से समझ लेनी है। तो ये जो है आपका एक जो है इसी के अंदर डायलिसिस का प्रोसेस वही है कि इसमें होगा ब्लड से आपका प्यूरिफिकेशन, किस चीज का, तो नाइट्रोजनस पदार्थ का, जो नाइट्रोजन युक्त पदार्थ है उनका ही एक तरीके से फिल्ट्रेशन होता है। अब देखिए एक चीज और भी आ, समझनी है हमको, जिसको कहा जाता है मिक्ट्यूरेशन। अब ये मिक्ट्यूरेशन क्या होता है इस चीज को भी समझ लीजिए, फिर सारी डिजीजेस समझ लेते हैं आज की क्लास में, कौन कौन से डिसऑर्डर्स हो जाते हैं, कौन कौन सी बीमारियां हो जाती हैं किडनी से जुड़ी हुई, उन सारी एक एक बीमारियों को समझ लेंगे। अब देखिए मिक्ट्यूरेशन का मतलब क्या होता है, तो आपने क्लास में कई बार परमिशन ली होगी। बिल्कुल किडनी देखो सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट काम करती है, इसकी हर एक एक जो चीज़ है इससे जुड़ी हुई वो आपको यही बताती है आपकी किडनी काम तब अच्छे से करेगी जब आप वाटर कंज्यूम अच्छे से करेंगे, तो पानी बहुत अच्छे से पिया करिए। तो ये जो है आपकी जो यंग एज में जो लाइफस्टाइल होता है वही आपको आगे काम आता है। मतलब जिन लोगों को भी बीमारियां हो रही हैं या इंडिया के अंदर जो कई तरह के हार्ट डिजीजेस बढ़ रही हैं या किडनी के डिजीजेस बढ़ रही हैं या और भी रिलेटेड जो डिजीज़ हैं डायबिटीज़ टाइप की, इनके पीछे है लाइफस्टाइल। तो लाइफस्टाइल के अंदर एक अलग अलग पार्ट्स होते हैं, लेकिन किडनी को बचाने के लिए आपको पानी खूब पीना चाहिए। तो इस चीज़ को अभी से आपकी अगर कम भी पीते हैं तो बढ़ा दीजिए, क्योंकि आगे दिक्कत देता है। देखिए मैंने जैसा बताया कि आपने बचपन में कई बार स्कूल में परमिशन ली होगी अपने टीचर से कि may I go to washroom या may I to go to toilet. तो आपका वहाँ पे जो वर्ड है वो उसी का एक अच्छा वर्ड यूज़ करना है आपको, मिक्ट्यूरेशन। तो अगर आप यूज़ करते हैं कि may I go to micturition, तो this is the correct word. तो ये साइंटिफिक टर्म है जिसको मिक्ट्यूरेशन कहा जाता है। तो मिक्ट्यूरेशन का मतलब है कि भाई आपका किडनी ने तो काम कर दिया, किडनी ने भाई फिल्ट्रेशन कर दिया और यूरेटर की हेल्प से आपका सारा यूरिन जो है कहाँ पहुंचा दिया, आपका यूरिनरी ब्लैडर में। ब्लैडर है आपका, तो पूरा ब्लैडर जो है इकट्ठा करके रख लेता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि मेल के अंदर ये लगभग 500 ml का होता है और फीमेल्स के अंदर जो है 1000 ml का होता है। तो इसलिए फीमेल्स जो होती हैं वो ज़्यादा कंट्रोल कर सकती हैं यूरिनेशन को एज कंपेयर टू मेल, क्योंकि उनका ब्लैडर बड़ा है।
पानी देखो कैसे भी पीना चाहिए, बैठ के पियो, खड़े होकर पियो, वो एक अलग कॉन्सेप्ट है। आ, मतलब मैंने अभी जितनी चीज़ें पढ़ी हैं, ये मैंने व्हाट्सएप वाले जो मैसेज है उसमें पढ़ा है कि बैठ कर पीने से कुछ ऐसा होता है, बट कहीं पे मेरे को साइंटिफिकली उस चीज़ को मतलब बुक्स वगैरह में मैंने कहीं उसको नहीं देखा है कि उसका क्या रीज़न है। अगर मिलेगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। बट पानी तो पीना चाहिए, चाहे कैसे भी पियो, खड़े होकर पियो या बैठ कर पियो, लेकिन पानी ज़रूर पीते रहो। अब देखिए क्या होता है, यहाँ पर आपका यूरिनरी ब्लैडर है, यूरिन कंटिन्यूसली बन रहा है, इसमें आकर ड्रॉप होता जा रहा है। तो जैसे ही ये आपका यूरिन बढ़ने लगता है तो क्या होता है, यहाँ पर होती हैं आपकी मसल्स। तो ये मसल्स क्या होने लगती हैं, एक्सपैंड होने लगती हैं, ये धीरे धीरे फैलने लगती हैं। तो ये फैलने के साथ साथ क्या होता है, इन्हीं के साथ लगे होते हैं नर्व्स, ये नर्व्स होते हैं, तो ये सेंसरी नर्व्स सिग्नल पहुंचा देते हैं ब्रेन को। अब ब्रेन तक सिग्नल जाता है कि आपका ब्लैडर भर गया है, अब इस ब्लैडर को खाली करना है। तो आपका ब्रेन आपको सिग्नल देगा कि भाई इस ब्लैडर को जल्दी खाली करो। तो आपको उस समय क्या होगा, उस समय आपको यूरिनेशन की अर्ज होगी, आपको ऐसा लगेगा जल्दी से यूरिन कर लिया जाए और हमारा जो पेट है उसको मतलब ब्लैडर जो है उसको हल्का कर दिया जाए। तो ये जो सिग्नल है ये जाता रहता है सेंसरी ऑर्गन से ब्रेन पे, और ब्रेन जो है वापस से ये सिग्नल भेजता है। और यहाँ पे होती है स्मूथ मसल, यहाँ पर होती है स्मूथ मसल, और ये होती है इनवॉलेंट्री। इनवॉलेंट्री मतलब हमारे कंट्रोल में नहीं होती है। तो क्या कोई कंट्रोल कर सकता है इस चीज़ को? तो देखो कंट्रोल करना एक अलग बात है, लेकिन इसका मतलब है कि जब ब्रेन ने आपको एक सिग्नल भेज दिया कि अब ये धीरे धीरे ब्लैडर की मसल्स पर प्रेशर डाला जाए और इसको दबाने के बाद आपका यूरेथ्रा से जो है ब्लड को मतलब यूरिन को बाहर किया जाए, तो ये पूरा का पूरा सिग्नल क्या हो जाता है, ये पूरा का पूरा सिग्नल ब्रेन से काम करता है कि ब्रेन के पास ये सिग्नल गया और ब्रेन ने आपको वापस से पहुंचा दिया। तो अगर आप यूरिनेशन के लिए आपने सोच लिया है, मतलब आपको जब तक आप कंट्रोल कर रहे थे तब तक तो ठीक था, क्योंकि बार बार ब्रेन तक सिग्नल जा रहा था कि ब्लैडर भर गया है, ब्लैडर भर गया है। लेकिन एक बार जब ब्लैडर आपका श्रिंक होने लगता है, दबने लगता है, तो ये यूरिनेशन को बाहर निकालने का प्रोसेस चालू हो जाता है। उसके बाद आप नहीं कंट्रोल कर सकते। एक बार ब्रेन ने सिग्नल भेज दिया तो वो आपका यूरिनेशन जो है वो कंप्लीट होकर ही रहेगा। और इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो मिक्ट्यूरेशन कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि what is the process of micturition, या मिक्ट्यूरेशन क्या है, या इसी को हिंदी में मूत्रण कहा जाता है, लेकिन आपको आएगा वर्ड मिक्ट्यूरेशन ही। तो मिक्चुरेशन क्या है? It is the process by which brain sends the sensory signals to the urinary bladders and the urinary bladders contract and surpass out the urine from the body. मतलब मिक्चुरेशन वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा आपका मस्तिष्क से निकले हुए आपके जो सिग्नल्स होते हैं वो आपके ब्लैडर के ऊपर, यूरिनरी ब्लैडर जो होता है उस पर असर करते हैं और धीरे धीरे आपके मूत्र को बाहर निकालने में मदद करते हैं। तो उस प्रोसेस को मिक्चुरेशन कहा जाता है। तो ये जो है पूरा का पूरा एक प्रोसेस है जो आप एक स्पेसिफिक वर्ड है, इसको भी अगर आप इंक्लूड करोगे आंसर राइटिंग में या इस पर डायरेक्ट आ जाता है तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्योंकि कई बार मैंने अभी आ, मतलब जितने भी आपके मेनली है तमिलनाडु वगैरह जो वहाँ पे एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे ये दो तीन बार पूछा हुआ है, तो इसलिए जो है उस चीज़ को थोड़ा सा हम भी इंक्लूड कर लें, हो सकता है हमें भी कभी एग्जाम्स में पूछ लिया जाए। मतलब नॉर्थ इंडियन वाले बेल्ट में तो नहीं पूछा, लेकिन साउथ इंडिया में दो तीन बार पूछ चुका है इसी टर्म्स के साथ, तो मिक्टूरेशन आप याद रखेंगे। तो ये कुछ चीज़ें हो गई। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं डिजीजेस की तरफ। तो डिजीजेस क्या होती हैं उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं कि भाई क्या क्या किडनी के अंदर डिजीज होती है, मतलब डिसऑर्डर्स की बात कर लेते हैं, बीमारियों की बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी बीमारियां होती हैं किडनी रिलेटेड। जितना क्लास में आज बताया है उतना सबको समझने आया है या नहीं आया है? कहीं कोई डाउट है तो बताइए जल्दी से। तो छः से सात डिजीजेस हैं, इनको आपने समझ ली तो काम हो जाएगा और ये पूरा excretory system आज हम कंप्लीट कर लेंगे। और साथ साथ अगर ये समझने आ गया होगा तो कल एक क्लास लेकर जो है इसमें सारे जितने क्वेश्चंस आए हुए हैं अलग अलग एग्जाम्स में, और भी मतलब एग्जाम्स के साथ साथ मुझे जो लगता है कि और क्वेश्चंस आ सकते हैं, इनका एक कंपाइलेशन आप लोग बोलेंगे तो ये अगली क्लास में मैं करवा दूंगा, या फिर कल की क्लास से कोई दूसरा नया सिस्टम चालू कर देंगे एज पर your thoughts. लेकिन देखिए मैं एक एक चैप्टर्स कराते चल रहा हूँ, जैसे जो जो सिस्टम मैंने पढ़ाया, इवन सेल पे क्वेश्चंस कराए, टिश्यूज़ पे क्वेश्चंस कराए, एनिमल किंगडम पे क्वेश्चंस कराए, प्लांट किंगडम पे क्वेश्चंस कराए, तो एक एक चैप्टर पे ये जो चीज़ है बिल्कुल एमसीक्यू के ही फॉर्म में जो है। और जैसे मैंने एनालिसिस में वैसे भी क्वेश्चंस पुट किए थे, तो जितने भी चैप्टर के एमसीक्यूज कराए हुए हैं, मतलब टॉपिक्स तो पढ़ाए हुए हैं, एमसीक्यूज भी लगातार सॉल्व करते रहिए। और जिन लोगों ने पुराने चैप्टर्स नहीं देखे वो देखते भी रहिए, रिवाइज भी करते रहिए, क्योंकि देखा जाए तो यहाँ पर मैं जो है एक भी एस्पेक्ट को नहीं छोड़ रहा हूँ, तो इसलिए आप लोग भी अपनी तरफ से मेहनत में बिल्कुल कसर नहीं छोड़ना कि ये अगर आपका चीज़ हो गया। मैंने शुरू दिन से जब से क्लास स्टार्ट करी थी, मेरा एक ही बात मैंने आप लोगों से यही कही है कि भाई हमको ये सब्जेक्ट बार बार नहीं पढ़ना है, एक बार पढ़ना है, लेकिन ऐसा पढ़ना है कि फिर हमें बार बार पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े। तो ये आपके ही एफर्ट्स होंगे। देखिए एग्जाम जो निकलता है वो आप मानकर चलिए कि एग्जाम निकलने में बहुत बड़ा रोल स्टूडेंट्स का होता है, द टीचर्स का रोल है, लेकिन 70% स्टूडेंट्स का रोल है। तो यही सेम चीज़ से आप अपना परफॉर्मेंस अच्छा कर सकते हैं, बट उस चीज़ को कंसिस्टेंटली करिए।
इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये चीज़ें जो है जितनी भी सेपरेशन मैं कर रहा हूँ, अलग-अलग कंपाइलेशन कर रहा हूँ, इसको हेल्प लीजिए, क्योंकि आप बैठेंगे तो बहुत ज़्यादा समय लगेगा आप लोगों को। कर आप भी सकते हैं, सेल्फ स्टडी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, लेकिन सेल्फ स्टडी के लिए थोड़ा सा आपके पास कंटेंट होगा तो वो आपके लिए अच्छा होगा। तो पढ़िए अच्छे से, लेकिन इस चीज़ को करते चलिए। बिल्कुल, तो ठीक है, कल के सेशन में एक पूरा का पूरा इसका कंपाइलेशन करा देंगे कि भाई किडनी आपसे excretory system में क्या-क्या हुआ है, उस चीज़ को सारा बता देंगे। सर कब तक बायोलॉजी एंड होगा? अब देखो हम लोग एक आ, हर सब्जेक्ट का देखो एक टाइम होता है। अब जैसे मैं बायोलॉजी की अगर हम बात करें तो बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो साइंस का सबसे बड़ा पार्ट हो जाता है। तो जैसे कि अगर केमिस्ट्री को ख़त्म करना है तो केमिस्ट्री ख़त्म करने में लगभग 20 घंटे से 25 घंटे लगते हैं। इसके अलावा अगर हम फिजिक्स की बात करें तो वो डबल हो जाता है, वो हो जाता है पूरा का पूरा लगभग 50 घंटे ले लेता है। मतलब फिजिक्स को कंप्लीट करने में 50 घंटे तो केमिस्ट्री 25 घंटे में होता है। और ऐसी बायोलॉजी लगभग 110-120 घंटे का सब्जेक्ट है। अब 110-120 घंटे का सब्जेक्ट ये भी होता है कि ये जैसे आप लोगों के डाउट्स आए, मान लिया जाए जैसे आपने कोई क्वेश्चन पूछा तो हम यहाँ पे केवल टॉपिक खत्म करने नहीं बैठे हैं, हम लोग उसको समझने बैठे हैं। तो इसलिए 120 घंटे का हो सकता है, 130 भी हो जाए, 135 भी हो जाए, बट सब्जेक्ट में जो मैटर है वो उतनी ही देर का होता है। ठीक है, बिल्कुल टॉपिक वाइज कराते, इसलिए मैं चीज़ें कराते चल रहा हूँ कि आप लोगों को दिक्कत ना हो। और उन चीज़ों के जितने भी चीज़ें मैंने अभी तक क्वेश्चंस कराए हैं वो अपने पास कंपाइलेशन आप लोग रखिए ताकि आपको हेल्प हो आगे, कि आप जब पढ़ रहे होंगे तो उन चीज़ों को जो है एक साथ आपको एक जगह पे चीज़ें मिल जाएंगी तो वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा। तो इस वे में आप करते चलिए। तो देखते हैं आप डिजीजेस डिसऑर्डर्स कल की क्लास में एमसीक्यू और थोड़े से एनालिटिकल क्वेश्चंस को ले लेंगे। देखिए तो सबसे पहली जो बात हो रही है वो हो रही है किडनी स्टोन की। अब किडनी स्टोन जो होता है आपकी बॉडी में बन जाता है कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम फॉस्फेट। भाई किडनी का काम फिल्ट्रेशन है, अब इस छन्नी ही ब्लॉक हो गई, मतलब छन्नी देखी होगी आपने कई जगहों पे, कई जगह पे जैसे कि कहीं से फिल्टर होता है, जैसे नालियों में पानी देखा होगा जाता है, लेकिन कई बार नालियां चोक हो जाती हैं। ऐसी किडनी है कि किडनी से आपकी हर चीज़ का फिल्ट्रेशन हो रहा है। अब ये जो फिल्ट्रेशन हो रहा है, अब ये फिल्ट्रेशन जाम हो गया, इसमें कहीं बीच में कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसे मोटे पदार्थ फंस गए, तो भाई किडनी फिल्टर कैसे करेगी? तो उस चीज़ को कहा जाता है किडनी स्टोन, जो कि बहुत ज़्यादा पेन देता है लोगों के बॉडी में। और ये जो है आपका हो जाता है अगर आप बहुत ज़्यादा वाटर नहीं पी रहे हैं, अगर आप पानी कम पी रहे हैं। सब मैंने आपको यही बताया कि excretory system का एक जड़ यही है कि पानी खूब पीजिए। पानी बहुत सारा पियेंगे तो बॉडी से क्या होता जाएगा, जितना भी वेस्ट है वो भी पानी तो निकलेगा, साथ साथ यूरिया को भी निकालेगा, क्रेटिनिन को भी निकालेगा, आर्गेनिन को भी निकालेगा, इसके अलावा अमोनिया को भी निकालेगा, यूरिक एसिड को भी निकालेगा, और ये जितने सॉल्ट्स हैं इनको भी निकाल देगा, विटामिन्स को भी निकाल देता है, लेकिन ये सारी चीज़ें भी इसके साथ फ्लश आउट होती रहेंगी। तो ये जो बीमारी है इसी को हिंदी में क्या कहा जाता है, वृक्क अश्मरी कहा जाता है। तो वृक्क अश्मरी में क्या हो जाता है, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फॉस्फेट हो जाता है। अब ऐसे लोगों को क्या प्रोहिबिट होता है, तो ऐसे लोगों को कैल्शियम युक्त खाने को मना किया जाता है कि भाई जिस चीज़ में कैल्शियम ज़्यादा हो उसको नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा जिन सब्जियों में बीज होते हैं, छोटे छोटे सीड्स होते हैं, जैसे टमाटर खाने को मना किया जाता है, बैगन जो होता है, बैगन आपका ब्रिंजल जो होता है उसके अंदर भी क्या होते हैं, छोटे छोटे बीज होते हैं, तो उनको भी मना किया जाता है कि जिनको स्टोन हो दिया हो जाता है। इसके अलावा जो है इसके लिए अलग अलग टेक्निक्स हैं जिसके थ्रू आपके किडनी स्टोन्स को बाहर निकाला जाता है। तो इसमें जो प्रोहिबिट है वो क्या है, कैल्शियम नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा सीड्स वाले वेजिटेबल्स नहीं खाना चाहिए, जिनके अंदर बीज होती हैं ऐसी सब्जियां नहीं खाना चाहिए, जैसे टमाटर की मैंने बात कर दी, बैगन की बात कर दी, ये नहीं खाना चाहिए। पानी खूब पीना चाहिए, वाटर का कंजप्शन बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो इसके रिकमेंडेशंस में क्या आता है, तो पानी खूब पिया जाए। इसके अलावा इसमें एक टेक्निक होती है जिसके थ्रू उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। इसके ट्रीटमेंट का नाम जरूर याद रख लीजिए। इसको क्या कहा जाता है, तो इसको कहा जाता है शॉक वेव लिथोटेप्सी। तो ये शॉक वेव लिथोटेप्सी जो होता है एक शल्य चिकित्सा, एक सर्जरी टाइप की होती है जिसके थ्रू स्टोन को बाहर निकाला जाता है। तो ये पहली चीज आपको समझ में आ गई। इसके बाद देखिए, इसके बाद ये जो स्टोन्स होते हैं ये अलग अलग जगह जाकर फंस जाते हैं, और ये जो है आपका यूरेटर में भी हो सकता है, कैलिसिस में भी हो सकता है। तो ये स्टोन आपको पेन बहुत प्रोवाइड करते हैं, मतलब जिसको भी स्टोन हो जाएगा उसकी उसको पेन होता रहता है, दर्द होता रहता है, फिल्ट्रेशन में भी दिक्कत आती है। इसके अलावा और भी चीज़ें होती हैं, जैसे कि किडनी स्टोन के होने के कारण ये जो है जैसे पेन तो होता ही है, साथ साथ फिल्ट्रेशन में भी, मतलब आपका छन्ने में भी बहुत सारी दिक्कत होती है। इसके बाद देखिए जो आपका मतलब इसके अंदर रिस्क भी अलग अलग लेवल का होता है कि अगर जैसे किसी को स्टोन हो गया तो ये भी एक बीमारी है, लेकिन ये स्टोन कई समय तक बॉडी में बना रहेगा तो धीरे धीरे क्या करेगा, रिस्क को बढ़ा देगा, और इतना ज़्यादा रिस्क हो जाता है कि एक स्टेज में जाकर किडनी फेलियर ही हो जाता है। इसी किडनी फेलियर को कहा जाता है रीनल फेलियर।
ये कंडीशन है कि आप अगर किसी चीज़ पर ध्यान नहीं दे रहे हैं तो वो आपका शरीर है धीरे धीरे, क्योंकि हमारी बॉडी में तो कंटिन्यूअसली प्रोटीन से अमोनिया बन रहा है, अमोनिया से यूरिया बन रहा है, यूरिया जो है बॉडी से बाहर ही नहीं जा पा रहा है, क्योंकि बीच में क्या हो गया है, कुछ ना कुछ रुकावटें आ गई हैं। तो उन रुकावटों के कारण आपकी किडनी जो है धीरे धीरे रिस्क बढ़ता है, किडनी डैमेज होती है, धीरे धीरे किडनी का फंक्शन कम हो जाता है और ये एक चीज हो जाती है जिसको रीनल फेलियर कह जाते हैं या वृक्क पतन कहते हैं इसको। इसको क्या कहेंगे? वृक्क पतन। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? ये, ये, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको समझ लीजिए। अब ये क्यों होता है, तो एक तो मैंने आपको बता दिया, एक वजह स्टोन है, दूसरा इसका है लो ब्लड प्रेशर। अगर किडनी को सही प्रेशर से रक्त नहीं मिलेगा तो वो फिल्ट्रेशन भी उतनी धीमे करेगा, उससे भी हो जाता है। इसके अलावा आपकी किडनी को कोई शॉक लग गया है, कोई झटका लग गया है, आपको कोई चोट लगी किसी को, कई सु, आपने सुना होगा कई लोगों के एक्सीडेंट्स होते हैं या गोलियां लगती हैं, तो उसमें देखा होगा कि भाई उनका ऑर्गन डैमेज हो गया था, उनका ऑर्गन फेलियर हो गया था। मतलब किसी भी तरह से शॉक लगने से, टॉक्सिन से, टॉक्सिन का मतलब विषैले पदार्थों को लेने से। आप बोलेंगे कि सर आप शुरू में बता रहे थे कि लिवर इफेक्ट होता है, कि अगर पॉइजन ले लिया किसी ने, जहर ले लिया तो उसके लिवर पर असर करेगा, यकृत पे असर करेगा। अब किडनी पे क्यों असर करेगा? तो भाई किडनी का भी तो एक काम है ना, फिल्टर करेगा एक लेवल तक। अब आपने सुना होगा कि जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं, बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करते हैं, तो उनका लिवर खराब हो जाता है। फिर सुना होगा उनकी किडनी भी खराब हो जाती है। अब किडनी बार बार ऐसी चीज़ों को फिल्टर करेगी तो उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो एक समय के बाद वो भी हो जाता है। तो ये भी कंडीशन इसके अंदर आ जाती है जिसको आप रीनल फेलियर, वृक्क पतन कहते हैं। इसके बाद किडनी डिजीजेस के अंदर एक और चीज़ होती है जिसको कहा जाता है यूरेमिया। अब यूरेमिया क्या होता है? तो यूरेमिया वो डिजीज होती है कि ब्लड के अंदर यूरिया का लेवल जो है वो धीरे धीरे बढ़ने लगे, मतलब किडनी ढंग से काम नहीं करेगी तो ब्लड के अंदर क्या होगा, हमेशा यूरिया मिलेगा। ब्लड टेस्ट कराया, यूरिया भरपूर मात्रा में निकल गया, तो ये एक चीज हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे सिम्टम्स दिए हैं एक्यूट किडनी फेलियर्स के, रिड्यूस यूरिन आउटपुट, लेकिन मैंने जो आपको बताया कि क्या होता है, लो ब्लड प्रेशर, टॉक्सिन्स और आपका शॉक, ये तीन कारण आपने लिख दिए तो काम हो जाएगा। सर जो केमिकल पॉइजन में स्नेक वेनम में क्या डिफरेंस है? देखो स्नेक वेनम जो है एक तरह का प्रोटीन होता है कि स्नेक भी एक पैरोटिड जैसे होती है ग्रंथि, स्नेक के अंदर भी होती है, वहां से वेनम निकलता है। आप उसके अंदर वो जो प्रोटीन है वो बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि हमारे ब्लड वेसल्स को फाड़ देता है, मतलब वहां पे बर्स्टिंग हो जाती है हमारे ब्लड वेसल्स की, तो आपका ऑर्गन फेल हो जाएगा कोई भी, क्योंकि ब्लड ही तो सारी चीज़ें पहुंचा रहा है। लेकिन आपका जो केमिकल पॉइजन होते हैं, जैसे कई लोगों को जब कैंसर हो जाता है तो कई मेडिसिन जो कैंसर की होती हैं उसमें स्नेक वेनम का यूज़ किया जाता है। अब केमिकल पॉइजन ये है कि वो आपके जाकर नर्वस सिस्टम को ब्रेक डाउन कर देता है, आपका जो तंत्रिका तंत्र होता है वहीं पे ब्रेक डाउन हो जाता है, तो व्यक्ति की डेथ हो जाती है। अब किडनी फेलियर्स में मैंने आपको बताया reduce urine output, urine output का स्टोन हो जाना, ब्लड प्रेशर का कम हो जाना, स्वेलन लेग्स, ऐसे लोगों के जो पाँव होते हैं, एंकल्स होते हैं, फीट होते हैं, वो काफ़ी सूजन भरी होती है, वीकनेस और थकान बहुत ज़्यादा लगती है, हाई ब्लड प्रेशर और कंफ्यू, ये सारी चीज़ें सिम्टम्स देखने मिलते हैं, कंफ्यूज होने लगता है इंसान। इसके अलावा क्रॉनिक किडनी फेलियर्स में abnormal blood and urine test, swelling in the face, hands and feet, headache होता है, हाई ब्लड प्रेशर लेवल बढ़ने लगता है, ये सारे कारण किडनी फेलियर्स के बताए गए हैं। इसके अलावा जो है मैंने आपको यूरेमिया बता दिया। यूरेमिया में क्या होता है तो यूरिया का लेवल हमेशा बॉडी में मिलता रहता है। अब वो यूरिया ज़्यादा रहेगा तो टॉक्सिसिटी आपकी बॉडी में बढ़ा देगा। इसके अलावा जो है ये इन्फ्लेम्ड किडनी होती है, एक नॉर्मल किडनी की जगह इन्फ्लेम्ड किडनी। एक और चीज होती है जिसको कहा जाता है सिस्टिसिस। अब देखिए ये भी समझ लीजिए सिस्टिसिस क्या होता है। तो सिस्टिसिस एक कंडीशन होती है जब आपको बहुत ज्यादा क्या हो, पेन हो, बहुत ज्यादा दर्द हो, इसके अलावा बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट यूरिनेशन हो, ये भी एक कंडीशन होती है, अकड़न होती है। और इसके अंदर क्या बताया जाता है कि आपकी बॉडी में एक होता है बैक्टीरिया जिसको कहा जाता है ई कोलाई बैक्टीरिया। अब ये ई कोलाई बैक्टीरिया जो होता है आपकी आंतों में पाया जाता है, इसका इन्फेक्शन हो जाता है तो जो बीमारी होती है उसको कहा जाता है cystitis. E coli bacteria, E coli जीवाणु जो है उसके कारण जो आपको बीमारी हो जाएगी किडनी के अंदर उसको सिस्टिसिस कहा जाता है। लो ब्लड प्रेशर से भी किडनी इफेक्ट होता है। बिल्कुल, किडनी अगर लो ब्लड प्रेशर रहेगी तो बार बार रेनिन एंजियोटेंसिन का रिलीज करती रहेगी, ब्लड प्रेशर को बढ़ाती रहेगी। लेकिन ये एक लेवल के बाद जो है, अगर आप मान लिया जाए कि आपको लो ब्लड प्रेशर का काम क्या है कि ब्लड एक रेट से आपकी बॉडी में आ रहा है। अब ये तो ऐसा नहीं होता ना कि कोई रेस्ट पे जाती है किडनी की, आज संडे मना लेते हैं, आज थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं। नहीं नहीं, डर से कोई नहीं मरता है। डर डर कहने की बात है, हाइपोथेटिकल जो कंडीशंस होती हैं कि आपको डर लग रहा है तो ये होता है कि कई चीज़ों से आपके सिग्नल्स गलत गलत जाते हैं, कई तरह के हार्मोन्स आपकी बॉडी में रिलीज होना चालू करते हैं, लेकिन डेथ नहीं हो सकती है अगर आप इस कंडीशंस को देखा जाए तो। डेथ होने की दूसरी कंडीशंस है। बिल्कुल। तो देखिए सिस्टेसिस में क्या कहा जा रहा है, ई कोलाई बैक्टीरिया का इन्फेक्शन किसी को हो गया तो उसको कौन सी बीमारी हो गई, सिस्टेसिस हो गई। इसके अलावा यहां पर देखिए मैं आपको एक ही जगह पे सारी डिजीजेस बता देता हूं, इनको ध्यान से देख लीजिए। कहीं पर भी हम ब्लैंक स्लाइड ले लेते हैं। डिजीजेस कौन कौन सी होती हैं तो एक ही साथ समझ में आ जाएगी। ये सारी डिजीजेस पढ़ लीजिएगा। पहली मैंने क्या बताई, तो पहली है आपकी रीनल स्टोन।
रीनल स्टोन मतलब वृक्क अश्मरी, स्टोन हो जाना, पथरी हो जाना, इसी को क्या कहते हैं, पथरी हो गई। मैंने इसमें बताया कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम फॉस्फेट के कारण होता है। दूसरा जो है वो मैंने बताया रीनल फेलियर ही हो जाए, मतलब किडनी का फेल हो जाना, जिसको हिंदी में क्या कहा जाएगा, वृक्क पतन। अब तीसरा कौन सा होता है, तो तीसरा मैंने आपको बताया यूरेमिया होता है, मतलब यूरिया की मात्रा बढ़ जाना, तो ब्लड में हमेशा यूरिया का लेवल बढ़ा मिलता है। फिर क्या होता है, तो इसी में मैंने आपको बता दिया सिस्टिसिस। सिस्टिसिस में ई कोलाई इन्फेक्शन हो जाता है, ई कोलाई बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो जाना। ये सिस्टिसिस, ये यूरेमिया, ये रीनल फेलियर, रीनल स्टोन। तो केवल क्या इतनी बीमारियां होती हैं? नहीं, और भी होती हैं। एक होता है आपका नेफ्रिटिस। बिल्कुल ध्यान से देखते चलिए एक एक चीज को। अब हम बात करें नेफ्रिटिस की। अब नेफ्रिटिस जो होता है ये भी एक तरीके का इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरिया इन्फेक्शन होता है। इसमें क्या होता है, तो नेफ्रिटिस नेफ्रॉन से जुड़ा हुआ है, विक्राणु से जुड़ा हुआ है। तो वृक्क के अंदर जो विक्राणु है, जो आपके नेफ्रॉन है, उनके अंदर एक तरह का इन्फेक्शन हो जाना, बैक्टीरियल इन्फेक्शन। अब ये सिस्टिसिस था, ये कोलाई बैक्टीरिया के कारण हुआ, लेकिन ये वाला जो है आपका किसी भी नॉर्मल बैक्टीरिया के कारण हो गए तो उसको हो जाएगा नेफ्रिटिस। अब ऐसे व्यक्ति को देनी होती है पेनिसिलिन। यहाँ पे क्या होता है, पेन होता है, यूरिन के साथ ब्लड भी आ जाता है, मतलब कई लोगों को यूरिन में ब्लड भी आता है, तो उनको क्या हुआ है, नेफ्रिटिस हुआ है, एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है। और इस बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण, इस बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण ये डिजीज हो गई जिसको नेफ्रिटिस कहा जा रहा है। तो इसमें जो है पेनिसिलिन से काम हो जाएगा, उस व्यक्ति को दे दी जाए पेनिसिलिन, वो हो जाएगा ठीक। इसके अलावा क्या हो जाता है, तो एक चीज होती है जिसको कहा जाता है डाययूरेसिस। अब याद करिए एक ही हार्मोन पढ़ा है आज की क्लास में, एंटी डायूरेटिक हार्मोन। अब एंटी डायूरेटिक हार्मोन में क्या बताया था कि भाई आपका ब्रेन से निकलेगा, ब्रेन से निकलने के बाद आपकी बॉडी के अंदर पानी को बचाएगा। अब डायूरेसिस नाम की अगर किसी को बीमारी हो गई है तो मतलब बहुत ज्यादा क्या होने लगेगा, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन होगा, फ्रीक्वेंट, बार बार वो क्या होगा, यूरिन करने जाएगा। इसके अलावा एक बीमारी और होती है जिसको कहा जाता है गाउट।
गठिया, ऐसी गठाने बनने लगती हैं शरीर में कि यूरिक एसिड जो है वो आपका क्या होने लगता है, बॉडी में जमा होने लगता है। तो यूरिक एसिड के जमा होने के कारण किसी को क्या हो सकता है, गाउट हो सकता है, गठिया रोग हो सकता है, ये चीज़ हो जाती है। इसके अलावा मिक्ट्यूरेशन डिजीजेस होती है। मिक्ट्यूरेशन जो प्रोसेस यूरिन बॉडी से निकलना, लेकिन कई लोगों का यूरिन बॉडी में अटक जाता है तो उनको भी कई तरह की जो है डिसऑर्डर्स होते हैं, उनको आप बोल सकते हैं मिक्ट्यूरेशन डिसऑर्डर्स, जिसमें यूरिन बॉडी से निकलने में समस्या होती है। तो इतनी बीमारियां अगर आपने बता दी, इतनी आप एग्जाम में लिख कर आ गए तो जो है एग्जामिनर आपको पूरे नंबर दे देगा। तो ये चीज़ आप याद रख लेंगे। आई थिंक समझने आया होगा आपको। इसके बाद देख लेते हैं आज के एमसीक्यूज। पहला क्वेश्चन है, when kidney fails to functions there is an accumulation of. जब गुर्दे काम करने में विफल हो जाते हैं तो क्या जमा हो जाता है? Fat in the body, protein in the body, sugar level in the body, nitrogenous waste products in the body. रक्त में नाइट्रोजन, खून में शुगर, शरीर में प्रोटीन या शरीर में वसा। ये कब है? जब गुर्दे काम करने में विफल हो जाते हैं, तो क्या जमा हो रहा होगा, ये बात करना है। <clears throat> तो आंसर्स आप लोग सभी लोग दीजिए, और आंसर्स जैसे कल के सेशंस में दिए थे ऐसे हर सेशन में आंसर ज़रूर दिया करिए, क्योंकि क्लास का मीनिंग तब निकलेगा जब हमें आंसर्स पता चलेंगे। इसके अलावा the major chemical compound found in human kidney stone is, मानव गुर्दे की पथरी में पाया जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक है urea, calcium carbonate, calcium oxalate, calcium sulphate. Urea, calcium carbonate, calcium oxalate या कैल्शियम सल्फेट। ये यूपीएससी में पूछा गया है क्वेश्चन, आईएएस 1998 का क्वेश्चन है। इसके बाद the stone formed in human kidney consist mostly of calcium oxalate, sodium acetate, magnesium sulphate या कैल्शियम। तो यूरिया का रक्त में कहाँ से अलग किया जाता है? ये आ, इसमें जो है आपका calcium oxalate, sodium acetate, magnesium sulphate या कैल्शियम। ये भी आईएएस का 2000 का क्वेश्चन था। तो बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आपको लग रहे हैं क्योंकि अभी अभी आपने पढ़ा है, तो इन चीज़ों को जब रिवाइज करते रहेंगे तो चीज़ें आपको एग्जाम्स में बनेंगी। इसके अलावा कोई इश्यूज आता है तो इन सोशल मीडिया हैंडल्स पे मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, और कई बच्चों के और भी जो डाउट्स आते हैं उनको भी मैं जो है क्लास में लेता हूँ। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें यहाँ पे तो देखिए इसकी पीडीएफ आप इस टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लेंगे। इसके अलावा आज ही के दिन दो बजे मेरी एक और क्लास होगी जिसमें हम पढ़ेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी।
तो दो बजे का सेशन जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं वहाँ पे स्पेस टेक्नोलॉजी, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, स्पेस टेक्नोलॉजी की क्लास दिन के दो बजे। और तीन बजे जो है वो अभी कल एक टॉपिक पढ़ाया था मैंने सभी को, जो पीडीएस सिस्टम था, जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जिसको कहते हैं, तो पीडीएस की क्लास जो होगी वो तीन बजे होगी। तो सारे स्टेट्स के लिए ये ज़रूरी है, तो दो बजे वाली क्लास भी अटेंड करिए और तीन बजे वाली क्लास भी अटेंड करिए। दोनों ही जगह पे बहुत सारे ऐसी नई चीज़ें पता चलेंगी जो एग्जाम्स के लिए हमारे हेल्पफुल है। देखिए कोई भी जो सेशन है उसमें कोई भी तरह का मतलब आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ गेन ही होगा। अगर आप कोई भी लेक्चर देख रहे हैं तो उससे आपका को नए कॉन्सेप्ट पता ही चलेंगे, एग्जाम्स में आपको फ़ायदा ही होगा, कुछ नुकसान नहीं होगा। इसलिए इन चीज़ों को ज़रूर देखते रहिए। आपके पूरे के पूरे एग्जाम्स पॉइंट ऑफ व्यू पर ही सारे सेशंस मैं क्रिएट कर रहा हूँ, जिससे आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके, हम एग्जाम्स में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा स्कोर कर सकें। और आगे सबको एग्जाम्स तो निकालना ही है, तो जितने स्टूडेंट्स हैं मेरे साथ, मेरी यही पूरी कोशिश है सबके एग्जाम्स निकलें। तो आप लोग भी कहीं पर भी मेहनत में कसर मत छोड़िए, जितना हो सकता है उतनी मेहनत करिए। और भी कुछ लगता है कि हम और भी बेहतर कैसे कर सकते हैं, तो आप लोगों के फीडबैक्स जो हैं वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो चीज़ है ये एक प्रोसेस है, मतलब ये पूरा का पूरा एक टू लेवल प्रोसेस है जिसमें आप लोग भी बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। तो आप लोगों के कारण ही जो है यहाँ से डिलीवरी और बेहतर हो सकती है और आपका परफॉर्मेंस और भी अच्छा हो सकता है। बिल्कुल कोई बात नहीं, देखो जो लाइव ले पा रहा है बहुत अच्छी बात है। At the end of day हमारे पास नॉलेज कैसे भी आना चाहिए, तो वो जो चीज़ें कहीं पर भी कुछ ब्रेकडाउन हो रहा है तो उन, उन उसमें ऐसा ना हो कि हम किसी दिन कुछ देखें ही ना, मतलब ऐसा मत करिए आप लोग की मतलब आपका जो है एक पूरा का पूरा कंटिन्यूटी ब्रेक मत करिए, रोज़ाना पढ़ते रहिए, रोज़ाना कुछ कुछ नई नई चीज़ें आपके अंदर आते जानी चाहिए। मतलब हमारा रोज़ाना कुछ ना कुछ लेवल में इंक्रीमेंट हो, हम धीरे धीरे नई नई चीज़ें सीखें और उनको रिटेन भी करें, उनको रिवाइज भी करें टाइम टू टाइम। ऐसा ना हो कि सिर्फ लेक्चर देख लिया और काम हो गया, तो आगे उनको टाइम टू टाइम रिवाइज भी करते चलिए। तो बहुत अच्छी बात है, सभी लोग देखते रहिए और कोई भी डाउट आएगा तो फिर उसके लिए तो हमारी क्लास है, डाउट सेशन भी जो है उस पर भी हम बात कर लेंगे, और भी कोई दिक्कत होगी तो उसको भी देखते हैं। तो होप सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। Thank you very much for watching this, have a great day.